Hi everyone, this is me Nidhi Gupta, your English coach. Welcome back to Adda247 Foundation channel. आज हम लोग करने वाले हैं आरटीसी का एक और लेक्चर। देखो आ, मैं ये जो सीरीज़ बनाई हूँ ना, स्पेशली Reference to Context की सीरीज़ है। आरटीसी आप लोगों को यहाँ लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। आ, इस सीरीज़ के अंदर हम लोग चैप्टर वाइज हर चैप्टर का हर चैप्टर का एक आरटीसी कवर ज़रूर करेंगे। एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं, बट जो पर्पस है इन वीडियोस का, इस सीरीज़ का, वो यही है कि जो फाइव मार्क्स का आरटीसी आपके एग्जाम में आने वाला है, इसको आप प्रैक्टिस कर ले। तो वीडियोस आराम से क्रिस्प रहेंगे, शॉर्ट रहेंगे और टू द पॉइंट रहेंगे। इसमें हम लोग आरटीसी के बारे में ही डिस्कस करेंगे। तो जो भी बच्चा ऑलरेडी मेरे साथ में कनेक्टेड है तो उसको पता होगा, मैं पहले वाले वीडियो में, मतलब जो मैं लेटर टू गॉड का आरटीसी कराया उसमें सब कुछ बताया है, आरटीसी कैसा होता है, किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है देख लीजिएगा। Now on a safer side मैं दो तीन वीडियोस में बार बार एक इंट्रोडक्शन आरटीसी का दे दूंगी, सो that in case ये मेरा पहला वीडियो है आप देख रहे हैं अगर, तो आप कनेक्ट कर पाएंगे। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले बात कर लेते हैं आरटीसी की। अगर आप जानते हैं आरटीसी के बारे में तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, थोड़ा सा दो मिनट आगे इसको फॉरवर्ड कर सकते हैं वीडियो को, अदरवाइज आप मेरे साथ में देख लीजिए। ठीक है, आरटीसी एग्जाम में किस तरीके से पूछी जाती है और क्या क्वेश्चंस उसमें होते हैं। तो पांच नंबर का आरटीसी का क्वेश्चन आता है। एक्चुअली दो आते हैं, एक आएगा आपका चैप्टर बेस्ड, ओके, मतलब जितने भी हमारे स्टोरीज हैं, जैसे फिक्शन के स्टोरीज हो गए, शॉर्ट स्टोरीज हो गए, चैप्टर हो गए जिसके अंदर स्टोरी है वो, और एक फाइव मार्क्स का जो आएगा वो आएगा आपकी पोम्स के ऊपर से। ठीक है, तो एक प्रोज और एक पोम, इस तरीके से फाइव फाइव मार्क्स के आएंगे। अब ये जो फाइव मार्क्स प्रोज के हैं, ये दोनों चैप्टर, दोनों बुक्स को मिक्स करके आएंगे, मतलब बुक वन, ठीक है, और प्लस बुक टू, तो दोनों बुक में से एक एक आरटीसी आपको आएगा जो आपको करना है। आ, दोनों में से एक आपको करना रहेगा, फाइव मार्क का एक ही करना है ना। आएंगे चॉइस में दोनों, एक फुटप्रिंट्स विदाउट फीट में से आ जाएगा, एक फर्स्ट फ्लाइट में से आ जाएगा, और आपको एक करना होगा। तो ये तो हो गया आरटीसी आएगा कैसे, फाइव क्वेश्चंस होंगे उसके अंदर, है ना, एक आरटीसी होगा उसके अंदर आपके पास में फाइव क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अब ये क्वेश्चंस फाइव भी हो सकते हैं, फोर भी हो सकते हैं, थ्री भी हो सकते हैं, लेकिन जो मार्किंग होगी वो फाइव होगी टोटल। मतलब ऐसा हो सकता है कि एक क्वेश्चन दो नंबर का हो और बाकी के तीन एक एक नंबर के हो, हो गया फाइव। या ये हो सकता है कि दो क्वेश्चंस टू टू मार्क्स के और एक वन का हो, क्वेश्चंस थ्री, लेकिन जो नंबर रहेंगे, जो मार्क्स रहेंगे वो फाइव रहेंगे। I hope it is clear. Now आप बोलोगे मैम पूछा कैसे जाएगा वो तो बताइए। तो देखिए इस तरीके से एक Reference to Context आएगा, मतलब कि एक पैराग्राफ, इसको हम एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस भी बोलते हैं बच्चों, राइट। आपको ये एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन से याद होगा, शायद सिक्स सेवन एट्थ में आपने किया होगा, हमेशा होता था ना, चैप्टर के अंदर से लाइनें आती थी, टीचर्स बोलते थे आपको स्कूल में, बेटा चैप्टर को पूरा पढ़ो, कहीं से कुछ भी आ सकता है, वो यही होता है, है ना। लेकिन पहले जो क्वेश्चंस आते थे Reference to Context के, वो बहुत ही बहुत बेसिक होते थे। Who spoke this line, to whom this line was spoken, who is the reader, who is the writer, who is the speaker, What does he refer to, इस तरीके के क्वेश्चंस आया करते थे। तो ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चंस होते हैं, अब ऐसे नहीं आते हैं, अब बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस आते हैं। तो एक तो पैराग्राफ आपको पढ़ना रहेगा, इस पैराग्राफ को जब आप पढ़ लेंगे उसके बाद मैं आपसे पाँच क्वेश्चंस करूँगी। अब इन पाँचों क्वेश्चंस में हो सकता है कि ऑब्जेक्टिव हो, तो चार ऑप्शंस हो सकते हैं, आपको ए बी सी डी में से चूज करना रहेगा, ईजी हो जाएगा, ठीक है। हो सकता है गैप फिलिंग हो, मतलब कि पूरी लाइन लिखी हो, एक वर्ड आपको फिल करना हो। हो सकता है वन वर्ड आंसर देना हो, क्वेश्चन पूछा हो आंसर वन वर्ड में आएगा। हो सकता है वन लाइन आंसर देना हो, पूरा लिखना हो। हो सकता है पैराग्राफ लिखने को आ जाए और जो दो नंबर को क्वेश्चन में बता रही थी ना वैसा कुछ आ जाए। बहुत सारे मिसमैच आ सकता है, मैच द लाइन आ सकता है, है ना, सिनोनिम पूछे जा सकते हैं, एंटोनिम, वर्ड से रिलेटेड, वोकेबलरी से रिलेटेड, ग्रामर से रिलेटेड, बहुत सारे ऑप्शंस हैं आरटीसी में आने के। आप जैसे जैसे सीरीज में मेरे साथ कंटिन्यू करेंगे आप नोटिस करेंगे कि बहुत सारे तरीके के आरटीसी हम लोग सीख जाएँगे, ठीक है। चलिए तो आज हम लोग इसको पढ़ते हैं। तो पहले हम लोग पैराग्राफ पढ़ेंगे, फिर इसके फाइव क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। चैप्टर पता होना चाहिए, देखो दो चीजें आपको पता होनी चाहिए। नंबर वन, आपको चैप्टर पता होना चाहिए। बता सकते हैं कौन सा चैप्टर है? Nelson Mandela long walk to freedom. अब ये तो मेरी स्लाइड है तो आपको यहाँ दिख गया है, लेकिन आपको पेपर में नहीं दिखेगा, तो आपको पता होना चाहिए। वैसे बोर्ड एग्जाम में इस चीज़ को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी नहीं जाती है, क्योंकि जो भी पैराग्राफ लिखा होगा ना उसके नीचे यहाँ ऐसे ब्रैकेट में नाम होगा। आपने मेरा अ लेटर टू गॉड का आरटीसी देखा था, वहाँ दिया हुआ है और वो मैंने किसी प्रीवियस ईयर के पेपर से ही निकाला है। तो पैराग्राफ होगा और ऐसा ब्रैकेट में उसका नाम लिखा होगा चैप्टर का। तो चैप्टर याद करने की, मतलब चैप्टर का नाम नहीं पता है ऐसा बहुत कम होगा, आपको पता ही होगा। और पूरा साल पढ़ते पढ़ते हर चैप्टर का नाम तो याद हो ही जाता है यार, मतलब मैं नहीं समझती कि नहीं होता होगा, ठीक है। चलिए पैराग्राफ पढ़ते हैं फिर क्वेश्चंस करते हैं। It was only when I began to learn that my boyhood freedom was an illusion. When I discovered as a young man that my freedom had already been taken from me, that I began to hunger for it. अभी देखो ये ना आपको जैसे मैंने बोला पहला आपको पता होना चाहिए कि चैप्टर कौन सा है, दूसरा आपको ये पता होना चाहिए कि ये किस पार्ट में लिखा हुआ है चैप्टर के, स्टार्टिंग का है या ये वाला इंसिडेंट हुआ था तब का है, या वो वाला इंसिडेंट हुआ था तब का है, या तो ये तो मैडम बिल्कुल एंड की बात है, है ना। मतलब आप रिलेट कर पाए स्टोरी और इस पैराग्राफ को कि हाँ ये मुझे याद है, मतलब इसके एक पैराग्राफ पहले का भी आपको पता होना चाहिए स्टोरी, एक पैराग्राफ बाद का भी। अब ऐसा नहीं कि बिल्कुल ही एग्जैक्ट पता होना चाहिए, बट हाँ आपको एग्जैक्टली ये पता होना चाहिए कि पूरे चैप्टर में आप कहाँ स्टैंड कर रहे हैं इस पैराग्राफ के साथ, ठीक है। तो ये हमें पता है तो ईजी हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारी बात हो रही है तब की जब nelson mandela ने शपथ ले ली है ऑलरेडी, सारी चीज़ें वो बता चुके हैं पुराने लोगों को, ग्रेटिट्यूड दे चुके हैं, और फिर वो बता रहे हैं कि ये जो फ्रीडम था हमको जो मिला ये कितना इल्यूजन था मेरे माइंड में, that as a human being, as a as a small boy मुझे लगता था आई एम फ्री, राइट। लेकिन जब मैं बड़ा हुआ then I realise that my boyhood freedom was an illusion. ये तो इल्यूजन था, मतलब भ्रम था, हम फ्री है ही नहीं, क्योंकि मम्मी पापा के अंडर में रहना, या अपनी कम्युनिटी की बातें मानना, ये तो ठीक है। एक्चुअल फ्रीडम तो वो हुआ कि आप अपने बड़ा होके कंट्री में कुछ भी कर सके, और यही तो सबसे बड़ा फ्रीडम था जो इनके पास था ही नहीं। दे वर एक्चुअल स्लेव्स। अब मेरी मम्मी अगर मुझे आ, रात के आठ बजे बाहर नहीं जाने देंगी, आठ बजे के बाद बोलेंगी भाई आठ बजे तक घर आ जाओ, तो क्या ये मैं स्लेव हूँ या मेरी एक ऐसी कंट्री जहाँ कोई और कम्युनिटी राज कर, राज करती है और मैं अपने मन से कुछ भी नहीं कर सकता, कंट्री के बाहर भी नहीं जा सकता, जॉब भी नहीं ले सकता, जिस स्कूल में चाहूँ वहाँ पढ़ नहीं सकता, जिस हॉस्पिटल में चाहूँ वहाँ जाके अपना ट्रीटमेंट नहीं करा सकता, तो कौन स्लेव है? एक बच्चा जिसके पेरेंट्स ने उसको बोला आठ बजे के बाद मत जाना बाहर, या एक कंट्री मैन जो अपनी कंट्री में रहते हुए भी अपने मन से कुछ नहीं कर सकता। The second one is a slave. ये तो ठीक है, घर का तो क्या है कि जब आप 18 प्लस हो जाएंगे या जब आप रिस्पॉन्सिबल हो जाएंगे, अपनी जॉब खुद कर रहे होंगे, अपना पैसा खुद कमा रहे होंगे, पेरेंट्स कब तक रोकेंगे? वो बोलेंगे जा भाई अब तो तू बड़ा हो गया है, अब तुझे पता है क्या सही क्या गलत, तो खुद से कर ले। तो ये तो ट्रांजिटरी स्लेवरी हो गई, टाइम पास कभी कभी के लिए, टेम्परेरी, और परमानेंट देखा जाए तो आप फ्री हो गए अपनी लाइफ में। अब जो दूसरा केस है कंट्री वाला, वो आपका क्या है, वहाँ आप अपने मन से तो कुछ भी कर लीजिए, लेकिन कंट्री लेवल पे आप कुछ नहीं कर सकते क्योंकि आप स्लेव हैं। जैसे हमारे साथ हुआ था जब हम ब्रिटिशर्स के अंडर रूल कर रहे थे, कितना प्रॉब्लम होता था देखो, है ना। मतलब we if if we have anyone जिनकी स्टोरीज हमें पता है अपने फोर फादर्स की, तो उनसे पूछो वो कितना स्ट्रगल करके आए हैं, राइट। चलिए, तो यहाँ तक का क्लियर हो गया आपको। So it was only when I began to hunger for it, मुझे लगा कि नहीं मुझे तो फ्रीडम चाहिए। At first as a student I wanted freedom only for myself. पहले मुझे लगा अपना, अपने लिए मुझे फ्रीडम चाहिए, अपनी क्लास का, है ना, अपनी क्लास में बाहर जाना, बंक करना, स्कूल बंक करना, ये फ्रीडम मुझे चाहिए थे। The transitory freedoms of being able to stay out at night, बाहर रहना चाहिए, मैंने अभी आपको एग्जांपल बताया ना। Read what I please and go wherever I wanted to go, जहाँ भी मुझे जाना है वहाँ जाऊँ, जो पढ़ना है करूँ, ये ट्रांजिटरी फ्रीडम है। अब ये वर्ड का मीनिंग समझ गए आप, ट्रांजिटरी, टेम्परेरी, आज है कल नहीं होगा, मतलब इसका कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं है ना, ये फ्रीडम तो होता ही नहीं। अब यही तो बात है सारी, जब हम लोग बच्चे होते हैं हम इन्हीं चीज़ों के लिए क्रेव करते हैं, और लाइफ में जब आप बाहर निकलते हो तब पता चलता है ये तो कुछ भी नहीं था यार, पापा तो जाने ही देते, वो तो सबको ही पता था, आगे चल के ये तो ईजी हो जाता। लेकिन ये जो इतनी बड़ी प्रॉब्लम कंट्री लेवल पे आ गई है, इसको कैसे सॉल्व करना, तब पता चला हो हम तो गुलाम हैं किसके, इन लोगों के, वाइट सुप्रीमेसी के, इनके साथ यही हुआ। So later as a young man in Johannesburg, जो जहाँ ये रहते थे जोहानिसबर्ग में, I yearn for the basic and honourable freedom. तब मुझे लगा यार मुझे ना ऑनरेबल फ्रीडम चाहिए, मेरा ऑनर हो, मेरी रिस्पेक्ट की जाए, मैं कुछ कंट्री का पार्ट हूँ, मेरे को भी उतनी ही इक्वल इंपॉर्टेंस दी जाए जितनी बाकी के लोगों को दी जाती है। वहाँ इनका दिमाग थोड़ा सा खनका, तब प्रॉब्लम शुरू हुई। ठीक है, चलिए क्वेश्चंस करते हैं। Question number one, the title that best suits this extract is freedom for everything, Need for freedom, significance of freedom and choices of freedom. देखो वर्ड सब में फ्रीडम फ्रीडम आपको दिखाई दे रहा होगा, है ना, फ्रीडम फ्रीडम, लेकिन आपको ये देखना है कि इस पैराग्राफ में क्या लिखा हुआ है। For example choices of freedom की अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे चॉइस नहीं दी जा रही है आपको कौन सा चाहिए कौन सा नहीं, यहाँ पे एक्चुअली फ्रीडम की इंपॉर्टेंस बताई जा रही है कि कितना इंपॉर्टेंट फ्रीडम था इनके लिए और इन्होंने क्या बाद में पता लगाया कि क्या होता है freedom. So significance of freedom, है ना, एग्जैक्टली क्या है फ्रीडम का मीनिंग, दैट इज करेक्ट। तो फ्रीडम फॉर एवरीथिंग ऐसा कुछ है नहीं, नीड फॉर फ्रीडम की बात नहीं हो रही है। फ्रीडम तो आ, उनको पता ही है कि मेरे पास में नहीं है, ट्रांजिटरी थी और अब नहीं है। So it's not about need, it's about knowing what is freedom इस पैराग्राफ में, इस पैराग्राफ के अंदर, ठीक है। आगे चल के फ्रीडम तो उनको चाहिए था, बट पैराग्राफ के बेस पे आंसर आप ढूंढेंगे। Why do you think the speaker mention some freedom as transitory? उन्होंने बोला मेरे को जो फ्रीडम मिला हुआ है वो टेम्परेरी है, तो क्यों बोला उन्होंने ऐसा? क्वेश्चंस के ऑप्शंस देखते हैं। The freedoms are momentary and keep changing with time. तो देखो ये बात कितनी सही है कि हमारे जो फ्रीडम होते हैं, मुझे नहीं पता आंसर क्या होगा, बट मुझे ये लाइन पसंद आ रही है कि हमारे जो फ्रीडम होता है हमारे पास में वो ट्रांजिटरी होता है, वो दैट कीप्स चेंजिंग, मोमेंट्री होता है। मतलब कि आज मुझे, जैसे मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया था, छोटे बच्चों को क्या फ्रीडम चाहिए, मुझे चॉकलेट खाने दो, थोड़ा बड़ा हो जाए तो क्या चाहिए, मुझे स्कूल बंक करना, टीचर को पता ना चले, इसी चीज़ की फ्रीडम चाहिए। क्लास से बाहर जाने का मन कर रहा है, इसी चीज़ की फ्रीडम चाहिए। पाँच मिनट और दे दो मैम, इसी चीज़ की फ्रीडम चाहिए। थोड़ा और बड़ा हो जाएगा तो फ्रेंड्स के साथ बाहर जाने दो पापा प्लीज़, आठ बजे दस बजे आ जाऊँगा। और बड़ा हो जाए मेरे को ना नाइट आउट करना है फ्रेंड्स के साथ में, इस चीज़ की फ्रीडम चाहिए मुझे, प्लीज़ फ्रेंड्स के साथ अकेले ट्रिप पे जाने दो। और बड़ा हो जाए तब जाके आपको रियलाइज़ होता है कि घर का ये तो, तो था सो था, इससे भी बड़ा सोचने की बात है, अब तो कंट्री लेवल पे फ्रीडम चाहिए। तो ये तो टाइम के साथ चेंज होता रहता है। The definition of freedom is constant but perspective differs. नहीं, मतलब definition of, uh, freedom is not constant और पर्सपेक्टिव भी डिफर नहीं करते हैं, मतलब करते हैं but, uh, this is not what the topic is talking about. Freedom means different things to different people. नहीं, freedom is not that important after a certain age. अरे बाप रे, सर्टेन एज के बाद तो फ्रीडम की एक्चुअल इंपॉर्टेंस पता चलती है, है ना। चलिए, सो पहला ही इसका एक्चुअल आंसर है जो मुझे समझ आ रहा है। So this would be the correct answer. आप लोग भी आंसर चैट सेक्शन में लिखिए, इसका आंसर सबसे पहले जो बच्चा बताएगा चैट सेक्शन में एलसी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं क्या है। क्वेश्चन क्या है, choose the option that best fits the usage of the word illusion. Illusion का आपको एक्चुअली मीनिंग बताना है क्या है। So he was never able to get past the illusion. Past illusion पुरानी बातों के बारे में हो रही है, नहीं, ये इल्यूजन था भ्रम, भ्रम ढूंढेंगे कहाँ लिखा हुआ है। The illusion experience was quite intriguing. Um, illusion कहीं गया है वहाँ उसने कुछ ऐसा देखा है, उसकी बात नहीं हो रही है। A large mirror in the room creates an illusion, ये रूम का जो इल्यूजन आता है उसकी बात हो रही है, वो भी नहीं है। I was living under illusion that this is a, this is possible, ये है, ये, uh, Nelson Mandela was living under an illusion that he is free.
है ना। तो वो बोल रहे हैं मेरा boyhood freedom was an illusion, तो ये वाला भ्रम की बात हो रही है, this is correct, so D would be the correct answer. ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। The speaker says at first as a student I wanted freedom only for myself, why do you think he only thought about himself? तो स्पीकर को पहले लगता था the freedom what he wanted, जो फ्रीडम उनको चाहिए था was, the speaker, uh, says at first as a student I wanted freedom only for myself. Why do you think he only thought about himself? Because वो मतलब ही थे <laughs> नहीं, उनको पता ही नहीं था कि उनके जैसे और भी लोग हैं जो फ्री नहीं है। बाद में उन्हें रियलाइज हुआ everybody who has black skin colour, everybody is in danger, everybody is slave. So तब, तब उन्होंने रियलाइज किया कि अरे बाप रे, म-, मैं तो समझ रहा था बस मैं ही हूँ, उनको पता ही नहीं था कि और लोग भी उन्हीं की तरह परेशान हैं। तो इसका आंसर मिल जाएगा यहीं आपको। He didn't want to think about the freedom denied to others, ऐसा कुछ भी नहीं था। He was being selfish, नहीं सेल्फिश नहीं हो रहे थे। Uh, he didn't think that freedom denied to him was important for others, नहीं। He was, he was too young to realize that freedom was denied to others as well. वो इतने छोटे थे, उनको समझ ही नहीं आया कि सबको ही फ्रीडम नहीं मिल रहा है। बाद में जब बड़े हुए, जब वो कम्युनिटी में गए, उन्होंने रैली निकलते हुए देखी, तब उन्हें रियलाइज हुआ मेरे जैसा दिखने वाला हर इंसान स्लेव है। वहां पे ये टॉपिक आता है, राइट। चलिए लास्ट क्वेश्चन, ये इंटरेस्टिंग रहेगा। देखो मैंने आपसे कहा था ना ऐसे आपको फिल इन द ब्लैंक भी करने रहेंगे। देखो कितना ढूंढना पड़ेगा आपको, वैसे तो ऑप्शन है आप ढूंढ ही लेंगे। A part of the extract paraphrase कर दिया गया है। देखो पैराफ्रेज का मतलब हो गया उसको फिर से लिखा गया है, है ना, तो कुछ वर्ड्स चेंज है। अब जो नई वोकेबलरी है उसके हिसाब से आपको आंसर लिखना है। चलो, so the speaker's belief about freedom since childhood proved false, है ना, फ्रीडम का जो उन्होंने सोचा था मीनिंग वो गलत है, फॉल्स है। It was not until the speaker grew up to be a young man when it, और जब वो बड़े हुए तब उन्होंने क्या हुआ उनके साथ में, आप मैच कर लेंगे। It on his time that his this began, then he began to, okay, so when it desired on him, dawned on him, dawned on him, arrived on him. तो देखो अभी हम ये तो दोनों काट देते हैं। When it dawned on him that he was deprived, that he, हमारे पास में ये ऑप्शन है ना, एक तो ये दूसरा है, सेकंड, अरे एंड दिस इज थर्ड, है ना, इनमें देखते हैं। Dawned and arrived, deprived, that he, that, uh, क्या हुआ, हाँ, that it he was deprived, uh, of freedom, then he began desiring it, right, okay. तो हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो सेकंड होगा। तो देखो मैं जिस तरीके से आंसर दे रही हूँ वो मैं इसीलिए ऐसा, अ, कर रही होती हूँ ताकि आप देखो कि, अ, हम जब ढूंढ रहे होते हैं तो हमारा माइंड कैसे चल रहा होता है, तो हमें कैसे करना होता है।
अदरवाइज आंसर ईजी है, आप कर, कर लिए हैं आप तो बहुत अच्छी बात है, बट, uh, ये मतलब एलिमिनेट कर करके ढूंढा करो तो आपके लिए ढूंढना आसान हो जाएगा, जैसे मैंने अभी भी किया, ठीक है। तो दिस वाज अ ट्राई कि आप लोगों को आरटीसी सिखाऊं। आप लोग चाहते हैं आरटीसी के वीडियोस और आएंगे तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखिएगा मैडम हर चैप्टर का एक एक करा दो और नए नए, अ, कराओ और ज़्यादा जैसे कि और क्वेश्चंस हम लोग प्रैक्टिस कर पाएँ। अगर यस तो फिर मुझे चैट सेक्शन में ज़रूर बताना। ऐसी वीडियोज़ आपको मिलती रहेंगी और मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye everyone and take care.